Hi guys, I hope you all are doing very well. Guys, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Cash Flow Statement के important and tricky questions. So मैंने जो Cash Flow Statement के क्वेश्चंस चुने हैं वो चार क्वेश्चंस हैं यहाँ पे। एक है पूरा complete question, it's not a tricky question but it's a good question, क्योंकि इसमें सारे पॉइंट्स मोस्टली कवर हैं और इससे तुम्हें एक आइडिया हो जाएगा कि पूरा बड़ा क्वेश्चन जल्दी और एक्यूरेटली कैसे सॉल्व करना है ताकि तुम्हारा क्वेश्चन जल्दी हो और क्वेश्चन एक ही बारी में तुम्हारा आंसर सही आंसर आए। ठीक है, दूसरा जो क्वेश्चन है वो ऑपरेटिंग स्टेटमेंट का है, तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ें कवर्ड हैं, सारे पॉइंट्स इसमें कवर हैं। थर्ड जो क्वेश्चन है वो मेरा फाइनेंसिंग का है, इसमें भी मोस्टली सारे पॉइंट्स कवर्ड हैं जो ट्रिकी है, इंपॉर्टेंट है सब कुछ। एंड फोर्थ जो मेरा क्वेश्चन है ये ऐसा क्वेश्चन है जिसमें हमें ऑपरेटिंग और इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ दोनों बनाने हैं और ऐसे क्वेश्चन के भी आजकल आने के चांसेस होते हैं। क्यों? क्योंकि बड़े-बड़े क्वेश्चन देखे एग्जामिनर जो है वो बहुत पक चुके हैं, तो वो थोड़ा सा कुछ डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं। ठीक है गाइस, एक और चीज़ मैं सारे बच्चों को बता दूं, मैंने बहुत सारे चैप्टर्स की तुम्हारे ट्वेल्थ के ये जो इंपॉर्टेंट और ट्रिकी क्वेश्चंस हैं इनकी वीडियोस बनाई हुई है। बहुत सारे बच्चे मेरे को बोलते हैं कि सर आपने और कौन-कौन से चैप्टर की बनाई है हमें पता नहीं है। तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जब तुम जाओगे तो उन सारे चैप्टर्स का नाम तुम्हें मिल जाएगा जिनकी मैंने इंपॉर्टेंट एंड ट्रिकी वीडियोस बनाई है। तो तुम चाहो तो डायरेक्टली यहाँ इस डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके वहाँ से देख सकते हो। और उसके बाद मैं ब-, इनफैक्ट जितनी भी मेरी वीडियोस हैं उन सारी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में मैं playlist अपनी डाल दूंगा, ताकि बाद में भी जब तुम्हें रिवीजन करनी पड़े तुम कोई भी वीडियो देख के playlist ओपन करके डायरेक्टली अपनी वीडियो देख सकते हो। और गाइस, जैसा मैं अपनी हर वीडियो में बोलता हूँ, प्लीज़ इस वीडियो को अगर अच्छी लगे तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो अगर नहीं करा, और share my channel as much as you can, so that जितने भी तुम्हारे फ्रेंड्स क्लास ट्वेल्थ में हैं और वो ऐसी वीडियोस मेरी देखें तो उनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों और सारे बच्चे बहुत अच्छे मार्क्स लेके पास हो जाएं। यही मेरा लक्ष्य है, यही मेरा टारगेट है। ठीक है, चलो guys, without wasting your time let's start this chapter और इसके क्वेश्चंस। तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में देखो हमें इस क्वेश्चन को एनालाइज कैसे करना है गाइस। हमें हमेशा क्वेश्चन में पढ़ना है कि हमें करना क्या है। हमें कभी भी क्वेश्चन को देख के पहले कुछ एनालाइज नहीं करना कि यार इतना बड़ा क्वेश्चन है, पता नहीं इसमें क्या क्या होगा, कुछ नहीं। हमें क्वेश्चन को देख के पढ़ना है कि हमें करना क्या है। हमें बोला गया है prepare cash flow statement for the year ended this. हमें क्या करने को बोला गया है कि हमें Cash Flow Statement बनानी है। ठीक है, अब Cash Flow Statement guys कैसे बनाते हैं बहुत ध्यान से देखना। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे लिखूंगा सॉल्यूशन, मैं इसका इलस्ट्रेशन ये लिख देता हूँ, इलस्ट्रेशन नंबर 53। मैं क्या करता हूँ गाइस, जो मेरी आदत है और वो आदत ठीक भी है, उससे क्वेश्चन जल्दी भी होता है, मैं सबसे पहले ना कैश फ्लो का पूरा फॉर्मेट बना देता हूँ। कैसे? सबसे पहले मैं लिखता हूँ net profit after tax and extraordinary items, net profit after tax and extraordinary item. ठीक है, उसके बाद थोड़ा मैं स्पेस छोड़ देता हूँ, थोड़ा सा स्पेस छोड़ देता हूँ। उसके बाद मैं लिखता हूँ net profit before tax and extraordinary items. ठीक है, मैंने थोड़ा सा स्पेस छोड़ दिया और लिख दिया net profit before tax and extraordinary items, और इसको मैंने लिख दिया वर्किंग नोट, इसको मैंने लिख दिया वर्किंग नोट नंबर वन। इसके बाद मैंने बनाया अपना फॉर्मेट, तो यहाँ से मेरा फॉर्मेट स्टार्ट होगा। देखना गाइस मैं फॉर्मेट कैसे बनाऊंगा। तो मैंने क्या किया, यहाँ लिखा Cash flow statement और यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस छोड़ के हमें लिखना होता है फॉर द ईयर एंडेड, जिस मैं लिख लेता हूँ फॉर द ईयर एंडेड जो भी हमारा आएगा, ठीक है, पर्टिकुलर अमाउंट। अब सबसे पहले मैं लिखूंगा अपनी हेडिंग। हेडिंग क्या आएगी, net profit before tax and extraordinary items, which is from my working note जो मैंने ऊपर बनाया। थोड़ा स्पेस छोड़ के operating profit before working capital changes, operating profit before working capital changes, थोड़ा सा नीचे लिख देता हूं वर्किंग कैपिटल चेंजेस, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा स्पेस छोड़ के then cash generated from operations, cash generated from operations, और उसके बाद थोड़ा स्पेस छोड़ के कैश फ्लो फ्रॉम और used in operating activity, cash flow from और यूज्ड इन operating activity, ठीक है। इसके बाद मैं क्या करूंगा, ये मैंने operating cash flow from operating activity, अच्छा मैं एक लाइन लिखनी भूल गया, सॉरी गाइस, मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, सॉरी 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 सॉरी। ये है मेरा cash flow from operating activity, cash flow from operating activity, उसका फॉर्मेट हो गया। देन आएगा मेरा, यही फॉर्मेट चल रहा है अभी, then cash flow from investing activity, इसका फॉर्मेट, स्पेस छोड़ दूंगा थोड़ा सा, कोई फर्क नहीं पड़ता, बहुत ज़्यादा स्पेस मत छोड़ना, थोड़ा सा छोड़ देना डिसेंट सा। Then cash flow from financing activity, cash flow from financing activity, इसका थोड़ा सा डिसेंट स्पेस छोड़ दूंगा। देन यहाँ पे आ जाएगा इंक्रीज और डिक्रीज, अभी मैंने खाली स्पेस छोड़ दिया, इंक्रीज और decrease in cash and cash equivalents, increase और decrease in cash and cash equivalents, ये मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा। Then add Opening cash and cash equivalents, opening cash and cash equivalents. अब opening cash and cash equivalents मैं एकदम से अभी ही लिख दूंगा, सीधा सीधा अभी लिख दूंगा। तो मैंने देखा करंट एसेट में cash and cash equivalents, cash and bank balance मुझे दिया हुआ है, ठीक है, और मुझे दिया हुआ है करंट इन्वेस्टमेंट, मार्केटेबल सिक्योरिटीज। तो इसको क्या मैं मानूंगा, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। तो ओपनिंग यानी 2020, क्लोजिंग यानी 2021, ओपनिंग 2020 का मार्केटेबल सिक्योरिटीज इतना और कैश इन बैंक इतना। So opening cash and cash equivalent मेरा आ जाएगा मार्केटेबल सिक्योरिटी 19,000 और cash and bank balance which is 1,30,000। तो ये मेरा टोटल कितना आ गया, 149,000। और यहाँ मैं लिख दूंगा अपना final answer, closing cash and cash equivalents, closing cash and cash equivalents. ये चाहूँ तो मैं डायरेक्टली यहीं से आंसर देख सकता हूँ कि closing cash and cash equivalents 180 plus 17 197 मेरा ये आंसर आना चाहिए, 180 प्लस वन नाइन वन सेवनटीन थाउजेंड, ये मेरा आंसर आना चाहिए, तभी मुझे पता चलता है कि मेरा आंसर सही है। जो भी मेरा आंसर आएगा दिस प्लस दिस, वो आंसर इन दोनों का टोटल आना चाहिए। तो मैं पहले ही लिख लेता हूँ। इससे क्या होता है कि अगर मान लो, ध्यान से सुनना, ये वैसे तो मैं रेकमेंड नहीं करता, बट स्टिल अगर मान लो तुम्हारे पास टाइम बहुत कम है, क्योंकि ये लास्ट क्वेश्चन होता है, ठीक है, एंड में आता है, तो बच्चे क्या करते हैं, थोड़ी बहुत चीज़ें ऊपर नीचे कर देते हैं। तो कई बार क्या होता है तुम्हारे लिए, अगर तुम आंसर डायरेक्टली यहाँ पे लिख दोगे और तुमने पूरा क्वेश्चन करा है, तो शायद एग्जामिनर थोड़े बहुत मार्क्स दे दे। वैसे तो स्टेप मार्किंग होती है, ऐसा नहीं है कि एग्जामिनर तुम्हें मार्क्स ऐसे ही दे देगा, but still there are chances कि तुम्हारे आंसर गलत के आधे मार्क नहीं कटेंगे, ये तुम्हें मार्क्स मिल जाएंगे और एग्जामिनर को समझ आ जाएगा कि तुमने दिमाग यूज़ किया अपना, ठीक है। तो आधा आधा नंबर तुम्हें मिल सकता है, हो सकता है एक भी पड़ जाए, ठीक है। अब तुमने सोचा होगा कि सर आपने तो इतने में 6-7 मिनट वेस्ट कर दिए, तो ये फॉर्मेट बना के ही आपने 6-7 मिनट वेस्ट कर दिए, क्वेश्चन तो स्टार्ट भी नहीं किया आपने। अब मैं बोलूँगा गाइस, अगर मैं ये फॉर्मेट अभी ना बनाता तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हुए तो फॉर्मेट बनाना ही था मुझे, वो तो बनाना ही पड़ता क्वेश्चन के साथ साथ, तो टाइम तो इतना ही लगना था। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है गाइस, जो तरीके से मैं क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, अब देखना मैंने फॉर्मेट बना लिया, अब मैं क्या करूंगा, क्वेश्चन इस तरीके से कराऊंगा कि तुम्हें किसी चीज़ को दोबारा नहीं देखना पड़ेगा। बच्चे क्या करते हैं, वो पहले operating activity करते हैं, पूरा क्वेश्चन पढ़ेंगे, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी करते हैं, पूरा क्वेश्चन पढ़ेंगे, फाइनेंसिंग एक्टिविटी करते हैं, पूरा क्वेश्चन पढ़ेंगे। हमें ऐसे नहीं करना। हमारा सिंपल सा रूल है, हर एक चीज़ को हमें सिर्फ एक बार देखना है, एक बार देखना है, दोबारा मुड़ के हमें उसकी तरफ नहीं देखना।
ठीक है। अब सबसे पहले मैंने फॉर्मेट बना लिया। फॉर्मेट बनाने के बाद मैं क्या करता हूँ अपना, मैं बनाता हूँ अपने वर्किंग नोट्स। वर्किंग नोट्स, एक तो ऊपर वर्किंग नोट मेरा बना हुआ है। अब मैं क्या करूँगा, मैं अभी ऊपर कुछ नहीं पढ़ूंगा, मैं देखूंगा सारी एडजस्टमेंट्स। तो सबसे पहले एडजस्टमेंट है मेरा investment costing 8000 were sold at a profit of 500। हमने इन्वेस्टमेंट इतने की इतने प्रॉफिट पे सेल की है, ठीक है। सो दैट मीन्स इन्वेस्टमेंट अगर हमने सेल की है, there must be investment account. तो इन्वेस्टमेंट हमारा नॉन करंट एसेट में मुझे इन्वेस्टमेंट दिखा, तो इस चीज़ पे एडजस्टमेंट है। जब भी किसी भी नॉन करंट एसेट पे एडजस्टमेंट होती है हमें उसका अकाउंट बनाना पड़ता है। तो मैं क्या करूंगा, I will make a investment account. Her account बनाऊंगा और उस अकाउंट के सारे इफेक्ट जहां जहां आएंगे वहां डाल दूंगा, ताकि एडजस्टमेंट भी खत्म और ऊपर वाला पॉइंट भी खत्म। देखना ध्यान से। So particular amount, particular amount. अब मैं क्या करूंगा, इन्वेस्टमेंट। गाइस एक चीज़ जो CBSE वाले स्टूडेंट्स हैं, इतना बड़ा क्वेश्चन तुम्हारे एग्जाम में आने के चांसेस नहीं है, but still it doesn't mean कि तुम जिस तरह से मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ वो मत देखो। क्यों? क्योंकि मैंने सारी एडजस्टमेंट्स यहाँ पे सॉल्व कराई है, तो कॉन्सेप्ट तुम्हें क्लियर करना ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में वो एक या दो कोई भी एडजस्टमेंट दे सकते हैं। तो तुम्हें सारी एडजस्टमेंट्स करने का ही फ़ायदा है, तभी तुम एक या दो एडजस्टमेंट्स के लिए प्रिपेयर रहोगे, ठीक है। चलो इन्वेस्टमेंट अकाउंट मैंने बनाया। इन्वेस्टमेंट की ओपनिंग फिगर है 50 एंड क्लोजिंग है 60। So to balance brought down opening balance asset का ये आएगा मेरा 50,000, और यहाँ पे by balance carried down closing balance मेरा आएगा 60,000। That means non current asset की फिगर मैंने एक जगह पे डाल दी, जो मैंने टिक करता जा रहा हूँ, ये मैं एग्जाम में भी अपने आंसर में टिक करूँगा कि ये फिगर मैं देख कर चुका हूँ, इसका मुझे कुछ नहीं करना, ठीक है। थोड़ा सा ऐसे टिक करूंगा ताकि फिगर्स दिखे ऐसे कि इन फिगर्स का मुझे अब कुछ भी नहीं करना, ठीक है। चलो अब एडजस्टमेंट इन्वेस्टमेंट कॉस्टिंग 8,000, 8,000 की इन्वेस्टमेंट हमने सेल करी है 500 के प्रॉफिट पे, दैट मीन्स 8,500 की सेल करी है हमने। तो यहाँ मैं लिखूंगा बाय बैंक मेरी sale value, sale value is 8,500 और प्रॉफिट ऑन सेल आता है मेरा यहाँ पे to profit on sale 500। So profit आ गया, सेल वैल्यू आ गई। अब मैं क्या करूंगा, प्रॉफिट सेल वैल्यू के बाद इस अकाउंट को कर दूंगा close. So 60,000 plus 8 that is 68500, 68500। तो 68500 minus 50500, 685 minus 50500, so that means 18,000। So मेरा यहाँ पे आएगा To bank, sorry to bank it is purchase. मैंने इन्वेस्टमेंट परचेज की होंगी कितने की, 18,000 की। ये मेरा बैलेंसिंग फिगर है। ठीक है गाइस, एडजस्टमेंट हो गई, पॉइंट हो गया। अब इस एडजस्टमेंट के जहां जहां इफेक्ट आएंगे वो मैं डाल देता हूं। सो, पहला इफेक्ट मैंने सेल की है इन्वेस्टमेंट 8500 की, तो इन्वेस्टिंग में ऐड होगा 8500, तो मैं इन्वेस्टिंग में ऐड कर लेता हूं। इन्वेस्टिंग में add sale of investment 8500। ठीक है, इन्वेस्टिंग में सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट आ गई। चलो ये हो गया। Profit on sale, profit on sale हमारा ऑपरेटिंग में माइनस होता है, तो ऑपरेटिंग में मैंने 500 माइनस करना है। ऑपरेटिंग के अंदर net profit before tax and extraordinary item में less profit on sale of investment 500, ये हो गया। और तीसरा मेरा इन्वेस्टमेंट में मैंने परचेज की थी, तो मैं यहां कर दूंगा ऐड परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट। मुझे याद है 18,000 की मैंने परचेज की थी, ये यहां से हो जाएगी माइनस, तो जो सॉरी ऐड नहीं लेस, जो माइनस होता है वो ब्रैकेट में लिखते हैं, इसको भी मैंने लेस करा है तो I will write it in bracket, जो मैंने लिखा है उसको ब्रैकेट में करूंगा। तो मेरी पहली एडजस्टमेंट होगी और यहां से नॉन करंट इन्वेस्टमेंट हो गया क्लियर। अब मुझे इसको दोबारा नहीं देखना, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट खत्म। Next, provision for tax made during the year is 9000। Tax made during the year, तो मुझे देखना पड़ेगा कि मेरा टैक्स का कुछ अकाउंट बना हुआ है। So short term provision, provision for tax मुझे ओपनिंग एंड क्लोजिंग गिवन है। जब भी ओपनिंग और क्लोजिंग टैक्स फिगर गिवन होती है और मुझे कोई भी एडजस्टमेंट गिवन होती है तो मुझे बनाना पड़ता है अपना provision for taxation account. So मैं बनाऊंगा यहां पे provision for taxation account. So मैं ये पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट नहीं लिख रहा हूं, सबको पता है। So by balance brought down, opening provision, opening provision मुझे कितना दिया हुआ है guys, opening provision is 75,000। 75,000 मेरा है ओपनिंग प्रोविजन। और क्लोजिंग प्रोविजन जो मेरा है, क्लोजिंग प्रोविजन मुझे दिया हुआ है वो दिया हुआ है 10,000। कोई बात नहीं, काफ़ी सारा डिफरेंस हो सकता है। और हमने प्रोविजन ड्यूरिंग द ईयर बनाया है 9,000 का। So by provision made during the year, it is 9000. This is provision made during the year. तो जो भी मेरा डिफरेंस आएगा वो आ जाएगा tax paid during the year. So this will be to bank, it is tax paid during the year. तो 75 plus 9, 84,000, 84,000, 84,000 minus 10, that means 74,000 मेरा आया tax paid during the year. तो मेरा शॉर्ट टर्म प्रोविजन ये भी हो गया, ये दोनों अमाउंट भी हो गए, और मैंने अपनी सेकंड एडजस्टमेंट भी कर ली। अब इसका जो इफेक्ट जहां आएगा वहां डाल दूंगा। कैसे? Provision made during the year वो बिल्कुल स्टार्टिंग में हमारा ऐड होता है। So net profit after tax में add provision made during the year, हमने कितना प्रोविजन बनाया था? 9000 का। और जो टैक्स पेड होता है वो कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन के बाद माइनस होता है, less tax paid during the year. कितना टैक्स पे किया हमने? हमने टैक्स पे किया है 74,000। तो 74,000 मैं यहां से कर दूंगा माइनस। ठीक है गाइस, तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं एडजस्टमेंट पढ़ रहा हूं। एडजस्टमेंट पढ़ने के बाद जो भी उसका इफेक्ट आएगा, चाहे अकाउंट बना के आए चाहे डायरेक्ट आए, वो मैं कर रहा हूँ। तो मैंने अकाउंट बना दिया, इसके दोनों इफेक्ट डाल दिए, ये भी हो गया मेरा। तो मैं टिक करता हूँ, एक तो यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, यहाँ भी कर सकते हैं, वो ज़्यादा बेटर है, इनके ये वाले टिक बेटर है। चलो ये भी होगी, सेकेंड एडजस्टमेंट भी होगी। Third, during the year a part of fixed tangible asset costing 10,000 was sold for 12,000 and gain profit was credited to profit and loss account. Okay, हमने कुछ सेल करा है फिक्स्ड एसेट पे, दैट मीन्स इस पे हमारी एडजस्टमेंट है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट यानी टैंजिबल एसेट का एक और अकाउंट हमें बनाना पड़ेगा। सो ओके, कोई बात नहीं, बनाते हैं। So I will make a tangible asset account. जो मुझे बोला जा रहा है मैं वो करता जा रहा हूँ। पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट, पापा मेरे पापा। <laughs> चलो अब यहाँ पे to balance brought down, opening मेरे पास फिक्स्ड एसेट की फिगर कितनी है, it is 4 lakh. सो 4 लाख मेरी ओपनिंग फिगर आ गई। और by balance carried down closing figure है मेरी 3,20,000। जैसे ही मैंने इन फिगर को इस अकाउंट में लिख दिया, मैंने यहाँ टिक कर दिया कि ये फिगर भी मेरी हो गई। अब एडजस्टमेंट, हमने 10,000 वाला एसेट 12,000 में सेल किया है, तो एसेट 10,000 वाला 12 में सेल किया है। So by bank sale 12,000 और प्रॉफिट ऑन सेल है हमारा, तो यहाँ पे आ जाएगा टू profit on sale two thousand, और कुछ भी नहीं है। अब इसको क्लोज कर देंगे। सो फोर लाख टू थाउजेंड, वो साइड मुझे कमी लग रही थी, तो फोर लाख टू थाउजेंड, तो four lakh two thousand minus twelve thousand minus three lakh twenty thousand. So एक second guys, four lakh two thousand minus three lakh two thousand, twenty thousand sorry, minus twelve thousand. So मेरा जो आंसर आ रहा है it is seventy thousand. So that means not by sale, by depreciation. Fix asset पे क्या लगती है? Depreciation. This is my balancing figure. तो सेवेंटी थाउजेंड की मेरी आ गई डेप्रिसिएशन। तो मैंने अपना अकाउंट बना दिया, थर्ड एडजस्टमेंट भी होगी। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इसका जो भी इफेक्ट जहां जहां आएगा वहां डालूंगा। ओपनिंग एंड क्लोजिंग फिगर का कहीं भी कोई इफेक्ट नहीं होता, याद रखना, ठीक है। ओपनिंग एंड क्लोजिंग का कहीं पे भी कोई इफेक्ट नहीं होता किसी भी जगह पे, याद रखना, सिर्फ ये लिखने के लिए होता है इस अकाउंट में। नेक्स्ट, टैंजिबल एसेट में मैंने सेल किया ट्वेल्व थाउजेंड, तो ये मेरा इन्वेस्टिंग में ऐड हो जाएगा, add sale of tangible assets twelve thousand, और उसके बाद ये हो गया प्रॉफिट ऑन सेल टू थाउजेंड और डेप्रिसिएशन सेवेंटी थाउजेंड, ये ऑपरेटिंग में आती है। सो ऑपरेटिंग में यहां पे मैं करूंगा add depreciation, depreciation on tangible asset या खाली डेप्रिसिएशन भी लिख सकता हूं, वो यहां पे ऐड होगा, और less profit on sale of tangible asset two thousand का मेरा प्रॉफिट था, वो मैंने कर दिया यहां से माइनस। ठीक है गाइस, इस तरह से मुझे हर अकाउंट को बनाते चले जाना है और हर चीज़ का जहां जहां इफेक्ट आएगा उसको डाल के ख़त्म करना है। थर्ड एडजस्टमेंट भी होगी, ये भी हो गया। चलो next, interim dividend paid during the year amounting to forty thousand. Forty thousand का हमने इंटेरिम डिविडेंड पे किया है, तो सीधा सीधा जब भी हम डिविडेंड पे करते हैं वो वर्किंग नोट में पहले में ऐड हो जाएगा, ऐड इंटेरिम डिविडेंड पेड कितना है फोर्टी थाउजेंड, तो फोर्टी थाउजेंड का डिविडेंड यहाँ पे ऐड हो जाएगा और फाइनेंसिंग में हमारी ये फिगर माइनस हो जाएगी, less interim dividend paid forty thousand, और वो कर दी मैंने यहाँ से लेस। सिंपल इस तरह से मुझे अपना क्वेश्चन करना है। अब मेरी देखो सारी एडजस्टमेंट्स हो गई, ऑल एडजस्टमेंट्स आर डन, ठीक है ना, एडजस्टमेंट सारी होगी। चलो भाई, एडजस्टमेंट होने के बाद अब हम ऊपर का पार्ट करते हैं, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप, जिन जिन पे टिक नहीं लगे हम यहां से क्वेश्चन स्टार्ट करना शुरू हो जाएंगे। यहां से जिसका इफेक्ट जहां जहां आएगा वहां डाल देंगे एंड क्वेश्चन एक ही बारी में खत्म। देखना, Share Capital पहले थी 450, अब है 450, कोई चेंज नहीं है, इसका कोई इफेक्ट नहीं आएगा।
Reserve and surplus, note number one, note number one देखते हैं। Yes, note number one, general reserve पहले था थ्री लाख, अब है three thousand, that means increase in general reserve, तो ये हमारा वर्किंग नोट में ऐड हो जाएगा। Add transfer to reserve ten thousand, तुम चाहो तो ब्रैकेट में दिखा सकते हो, क्लोजिंग माइनस ओपनिंग, मर्जी है तुम्हारी, ना भी दिखाओ तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये हो गया। Surplus that is balance statement of profit and loss, पहले था 56 अब है 68, तो 12,000 का इनका प्रॉफिट है, तो वो मैं लिख दूंगा यहाँ पे 68,000 माइनस 56,000, सो 12,000 का मेरा आ जाएगा यहाँ पे प्रॉफिट। ठीक है, ये भी हो गया। अब ये हो गया तो वर्किंग नोट नंबर वन पूरा हो गया, वर्किंग नोट नंबर वन ये भी पूरा हो गया। Long term borrowing mortgage loan पहले थी जीरो, अब है टू लाख सेवेंटी, कि पहले लोन था मेरा जीरो, अब है two seventy, that means two seventy का मैंने लोन लिया है, दैट मीन्स financing activity में ये फिगर ऐड हो जाएगी। एक शॉर्टकट याद रखना, लायबिलिटी का डायरेक्ट रिलेशन होता है CASH FLOW STATEMENT में और एसेट का इनवर्स रिलेशन होता है। मतलब अगर लायबिलिटी बढ़ रही है, अगर लायबिलिटी बढ़ रही है तो कैश फ्लो में ऐड होगी, अगर लायबिलिटी कम हो रही है तो कैश फ्लो में माइनस। अगर एसेट बढ़ रहा है तो कैश फ्लो में माइनस होगा, इनवर्स रिलेशन। अगर एसेट कम हो रहा है तो कैश फ्लो में ऐड होगा। ये एक शॉर्टकट याद रखना। तो मेरी मॉर्टगेज लोन बढ़ रहा है, लायबिलिटी का डायरेक्ट रिलेशन होता है, तो ये ऐड हो जाएगा। So add mortgage loan taken two lakh seventy thousand, mortgage loan taken two seventy, ये भी हो गया। चलो ट्रेड पेबल, ट्रेड पेबल आता है करंट लायबिलिटी, पहले थी 168, अब है 134, तो 168 माइनस 134, तो मेरी 34,000 से कम हो रही है। ये इसका इफेक्ट आता है operating profit before working capital changes. So less decrease in trade payable, trade payable कितने से कम हो रहा है मेरे 34,000 से, सो जितने से कम होंगे वो मैं कर दूंगा यहाँ पे माइनस 34,000। चलो ये भी हो गया, जल्दी जल्दी से ये सारे ये सारे हो गए। इन्वेंट्रीज पहले थी 240, अब है 210, इन्वेंट्री कम हो रही है, एसेट कम हो रहा है, इनवर्स रिलेशन, तो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, add decrease in inventory 30,000। चलो ये भी हो गया। और ट्रेड रिसीवेबल पहले थे 210, अब है 445, 210, 455, that means two lakh forty five thousand से मेरे ट्रेड पेबल बड़े हैं, इनवर्स रिलेशन, तो यहाँ पे लेस हो जाएगा, less increase in Trade receivable it is two lakh forty five thousand, ये मैं कर दूंगा यहाँ से लेस, ये भी हो गया। अब देखो गाइस पूरा क्वेश्चन मेरा हो गया है। अब एक चीज़ को मेरे को दोबारा नहीं देखना था, पूरा क्वेश्चन हो गया है। अब मैं सीधा सीधा अपना क्वेश्चन ये सॉल्व कर सकता हूँ। तो तुम देखो विद इन ट्वेंटी मिनट्स ये क्वेश्चन मैंने सॉल्व कर दिया है, जो हमारा अगर CBSE में देखा जाए इतना बड़ा क्वेश्चन हमारा एट सिक्स मार्क में आ सकता है, और अगर आईसीएसई बोर्ड में देखा जाए तो it can come for fourteen marks. तुम देखो इतना बड़ा क्वेश्चन सिर्फ ट्वेंटी मिनट्स में बिल्कुल आराम आराम से समझाते समझाते मैंने सॉल्व कर दिया है। स्टार्टिंग में लग रहा था नहीं हो पाएगा, लेकिन देखो हो गया। चलो अब इसको क्लोज करते हैं। I am using the calculator क्योंकि टाइम वेस्ट ना हो। Plus nine thousand plus forty thousand plus ten thousand, so it is seventy one thousand. तो net profit before tax and extraordinary item seventy one thousand, ये फिगर मेरी आ जाएगी यहाँ पे सेवेंटी वन थाउजेंड। अभी मैंने बाहर कुछ नहीं लिखना। अब seventy one thousand minus five hundred plus seventy thousand minus two thousand, ये फिगर मेरी आती है thirteen lakh eighty five hundred, one lakh thirty eight thousand five hundred. So one lakh thirty eight thousand five hundred ये फिगर आ गई। उसके बाद इसमें minus thirty four thousand plus thirty thousand minus two lakh forty five thousand, so negative one one zero five double zero, so one one zero five double zero negative. Then इसमें मैं माइनस कर दूंगा सेवेंटी फोर थाउजेंड, तो ये मेरा आ रहा है one eight four five double zero negative. So I will write cash used in operating activity, negative answer है, so cash used in operating activity, ये मेरा आ गया पहला आंसर। ठीक है, अब इन्वेस्टिंग क्लोज करते हैं जल्दी से। सो कैश मुझे पॉजिटिव लग रहा है, cash flow from investing activity, देखते हैं इसका आंसर क्या आएगा। Eighty five hundred minus eighteen thousand plus twelve thousand, it is twenty five hundred. ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड मेरा आ गया cash flow from investing activity. Financing activity में कुछ है ही नहीं और बस दो ही चीज़ें, कोई बात नहीं, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो कितना इजी क्वेश्चन था। Cash flow from financing activity, so forty two lakh seventy thousand minus forty thousand, it is two thirty. So two thirty मेरा आ रहा है positive answer. So two thirty plus twenty five hundred minus one eight four five double zero, so that means four lakh eighty thousand, forty eight thousand, sorry मेरा आंसर आ रहा है। सो फोर्टी एट थाउजेंड पॉजिटिव है, so that means Increase in cash and cash equivalents, और 48,000 में अगर मैं 1,49,000 ऐड करूं तो मेरा ऑटोमेटिकली 1,97,000 आता है। इसमें जब मैंने इसको ऐड किया तो मेरा आंसर यही आ गया जो मैंने पहले ही लिख लिया था। This is how you have to solve answer. मैंने 22, 23 मिनट्स में क्वेश्चन सॉल्व कर दिया है, बड़ा क्वेश्चन। तुम चाहो तो इस क्वेश्चन को 15 टू 20 मिनट्स में सॉल्व कर सकते हो, इतना बड़ा। और ये तो एडजस्टमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, मैंने बताया था इतनी एडजस्टमेंट्स नहीं आएंगी। अगर दो एडजस्टमेंट्स आई तो ये क्वेश्चन तो तुम 10 टू 15 मिनट्स में भी सॉल्व कर सकते हो। तो याद रखो तरीका क्या मैंने किया, सबसे पहले मैंने अपना पूरा फॉर्मेट बना लिया इस चैप्टर का, स्पेस छोड़ दिया काफ़ी हर जगह। उसके बाद मैंने सारी एडजस्टमेंट्स करी, उनके जो भी वर्किंग नोट बनाने थे वो बनाए। उसके बाद हर वर्किंग नोट का जहां जहां इफेक्ट आना था वो डाल दिया और यहाँ टिक करता चला गया। अब जो हो गया उसको छोड़ो, बैलेंस चीज सीधा यहाँ से स्टार्ट करो, जो जहाँ आएगा वहाँ वहाँ डालते चले जाओ, जैसे ही लास्ट तक पहुँच जाओ that means तुम्हारा क्वेश्चन खत्म, और फिर इसका टोटल करना शुरू कर दो। It's as simple as that, बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। चलो अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन। अब शुरू होंगे थोड़े से ट्रिकी और थोड़े से डिफरेंट क्वेश्चन। यह तो एक सिंपल सा क्वेश्चन था, अब आएगा थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन हमारा, ठीक है। ध्यान से देखना, ट्रिकी भी और थोड़ा सा डिफिकल्ट भी, बट मैं हूं ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट, इस क्वेश्चन में क्या है गाइस, हमें सबसे पहले क्या देखना होता है कि करना क्या है। You are required to calculate cash flow from operating activity. हमें सिर्फ operating activity बनानी है, that's it, और कुछ भी नहीं करना। कोई बात नहीं, operating activity बनानी है, जैसा ऊपर वाले क्वेश्चन में किया था सेम वैसे मैं अपना फॉर्मेट बना लूंगा। पहले फॉर्मेट बनाने के बाद सारे एडजस्टमेंट्स एंड ऐसे करेंगे जैसा पहले करा, ठीक है, कोई बात नहीं। तो चलो गाइस हम इसका फॉर्मेट बनाते हैं सबसे पहले। So this is solution illustration number 30। चलो तो cash flow from operating activity, पहले working note, net profit before tax and extraordinary items, थोड़ा स्पेस छोड़ देंगे, then net profit after, sorry ये पहले आफ्टर आता, मैंने बिफोर लिख दिया, ऊपर वाले क्वेश्चन में तो नहीं गलत किया, नहीं ठीक। So net profit after tax and extraordinary item, next profit before tax and extraordinary items, okay. अब बनाएंगे हम cash flow statement अपनी। तो सबसे पहले cash flow from operating activity हमें एक ही बनानी है, then net profit before tax and extraordinary items as per working note, then थोड़ा स्पेस छोड़ के operating profit before working capital changes, फिर थोड़ा स्पेस छोड़ के, यहाँ थोड़ी स्पेस ज़्यादा छोड़ूँगा क्योंकि ऑपरेटिंग का ही क्वेश्चन है तो ऑपरेटिंग थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, कम नहीं रहनी चाहिए स्पेस, बच जाए कोई बात नहीं, कम नहीं रहनी चाहिए। अब आ जाएगा मेरा cash generated from operations, okay, उसके बाद जो मेरा फाइनल आंसर है, बस इतना सही है, छोटा सा फॉर्मेट बन गया। वाओ, चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो ये मुझे दी हुई है कुछ एडजस्टमेंट्स और ये मुझे दिया हुआ है बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट मतलब बैलेंस शीट में से स्पेसिफिक कुछ चीज़ें निकाल के दी हुई हैं। तो चलो सबसे पहले एडजस्टमेंट देखते हैं। Tax provided during the year, हमें टैक्स प्रोवाइडेड गिवन है 3000। उसके बाद हमें देखते हैं क्या provision for tax account given है। Provision, provision, provision for taxation भी हमें गिवन है। फिगर आएगी हमारी 6000 एंड 4000, ठीक है। चलो अब हम क्या करते हैं, ये मैं लाइन लगाता हूँ ताकि एक बार से क्लियर हो जाए मुझे। तो मुझे provision for taxation account बनाना पड़ेगा। तो working note provision for taxation account, पापा मतलब पापा लिखा है, मेरे पापा नहीं आए इसमें, पापा लिखा हुआ है। तो यहाँ पे by balance brought down, by balance brought down मेरा कितना है, तो प्रोविजन का 2020 2021, देखो यहाँ पे फिगर्स उल्टी दी हुई हैं, ये है प्रीवियस ईयर, ये है करंट ईयर, तो ध्यान से ये जानबूझ के कई बार उल्टी सीधी चीज़ें देते हैं। तो 6000 and 4000, by balance brought down 6000 to balance carried down 4000। Provision लिख दिया मैंने ओपनिंग क्लोजिंग, तो मैं यहाँ पे टिक कर लेता हूँ कि ये भी हो गया, ठीक है। अब इसके बाद adjustment provision tax provided during the year 3000, that means by tax provided during the year it is 3000। अब इसको क्लोज कर लूँगा मैं, तो 6 और 3 9000, 9000, तो टू बैंक ये आ जाएगा मेरा क्या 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 tax paid during the year, tax paid which is my balancing figure, it is 5000। So 5000 आ गया मेरा tax paid during the year. तो जिसका इफेक्ट जहां जहां आएगा वहां वहां मैं डाल दूंगा। तो tax paid cash generated from operations में लेस होता है, so less tax paid during the year, it is five thousand. तो चलो जो था एक इसको कर दिया हमने। और provision made during the year ये पहले वर्किंग नोट में ऐड हो जाएगा थ्री थाउजेंड। तो provision made during the year यहाँ पे add provision made during the year it is कितना था मैं भूल गया, थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड। चलो गाइस ये भी हो गया। तो मैंने क्या किया, पहली एडजस्टमेंट पे भी मैंने टिक कर लिया, पहली एडजस्टमेंट होगी यहाँ से ये हो गया। Next amortisation of goodwill, goodwill amortise twelve thousand, इसका यहाँ पे कोई रोल नहीं है। Goodwill amortise net profit before tax के अंदर यहाँ पे ऐड होती है। सो Goodwill एमोर्टाइज कितनी है ट्वेल्व थाउजेंड, वो ट्वेल्व थाउजेंड मैंने यहाँ कर ली ऐड। चलो तो इसको मैं बाहर ही लिख देता हूँ, या चलो यहीं लिख देते हैं, कोई बात नहीं, ट्वेल्व थाउजेंड, क्योंकि ऑपरेटिंग ही बनानी है तो सीधा सीधा आंसर आएगा, बाहर लिख देता हूँ, चलो अच्छा रहेगा ट्वेल्व थाउजेंड, क्योंकि खाली ऑपरेटिंग बनानी है इसलिए मैंने बाहर ही लिख दिया इसको, अगर तीनों बनानी होती तो फिर मैं अंदर लिखता। चलो ये भी हो गया। Profit on sale of land five thousand. अब profit on sale of land, क्या यहाँ पे लैंड दिया हुआ है? Land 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 नहीं, कुछ नहीं दिया हुआ गाइस। तो profit on sale of land simple हमारे यहाँ पे लेस हो जाएगा, less profit on sale of land five thousand, ये भी हो गया, ये भी हो गया। चलो राइटिंग ऑफ प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, तो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस हमने प्रॉफिट से राइट ऑफ किए, नॉन कैश एक्सपेंस यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। Write off preliminary expenses two thousand, ये एक्सपेंसेस मेरे यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये हमारे क्या होते हैं, these are non cash expense, तो इसको हम यहाँ पे क्या कर देंगे, ऐड। चलो नेक्स्ट, इसके बाद machine costing forty thousand, accumulated depreciation there on eighteen thousand was sold for seventeen thousand. तो क्या मशीन अकाउंट है नीचे? Machine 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 machine, yes, plant and machinery हमें दिया हुआ है और यहाँ पे हमें नेट वैल्यू गिवन है, मतलब अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन नहीं है। तो हमें यहाँ पे क्या बनाना पड़ेगा, we have to prepare plant and machinery account, plant and machinery account. चलो जल्दी जल्दी बनाते हैं। अगेन कौन आएंगे, पापा। तो to balance brought down, opening plant and machinery मेरी है one lakh thirty thousand, closing plant machinery है ninety four thousand. So by Balance carried down it is ninety four thousand. So opening plant and machinery आ गई, क्लोजिंग प्लांट एंड मशीनरी आ गई, लिख दिया। मशीनरी कॉस्टिंग फोर्टी थाउजेंड, छोटा सा working note, cost of machine थी फोर्टी थाउजेंड, जिस पे आज तक डेप्रिसिएशन लगी थी एटीन थाउजेंड। सो अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन जो इस मशीन पे लगी हुई है कितनी लगी हुई है, एटीन थाउजेंड। सो आज की डेट में जो इसकी बुक वैल्यू है इट इज़ ट्वेंटी टू थाउजेंड, कि मेरी बुक में आज की डेट में इसकी वैल्यू है ट्वेंटी टू थाउजेंड और मैंने सेल कर दिया at a loss of seventeen thousand. Seventeen thousand के लॉस में मैंने इसको सेल किया है। तो लॉस अगर मेरा सेवनटीन थाउजेंड है तो मैंने सेल कितने का करा होगा, सो दिस माइनस दिस, मैंने फाइव थाउजेंड का सेल करा होगा। ट्वेंटी टू थाउजेंड मेरी बुक्स में उसकी वैल्यू है और मैंने सेवनटीन थाउजेंड के लॉस में सेल करा है तो फाइव थाउजेंड का सेल करा होगा। तो simple effect by bank sale figure five thousand, यहाँ पे आ जाएगा by loss on sale seventeen thousand, ये एडजस्टमेंट होगी। और इसमें क्वेश्चन में कुछ नहीं गिवन है ना, कहीं पे और कुछ नहीं गिवन, प्लांट एंड मशीनरी भी हो गया। तो बस इसको टिक कर देते हैं, ये सर्कल, चलो सर्कल हटा देते हैं, ये हो गया। इसको मैं लाइन लगाता हूँ यहाँ पे। चलो अब इसको क्लोज कर लेते हैं जल्दी जल्दी से। मेरे को तो लेफ्ट साइड का ही ज़्यादा लग रही है, so one thirty, one thirty, so one thirty minus five thousand minus seventeen thousand minus ninety four thousand, so my answer is fourteen thousand. Fourteen thousand का मेरा यहाँ पे क्या आता है, by depreciation, by depreciation it is my balancing figure. So fourteen thousand की मेरी आ गई डेप्रिसिएशन। तो अब जिसका इफेक्ट जहाँ जाएगा वो वहाँ लिख देंगे। ये इन्वेस्टिंग का पार्ट है, ऑपरेटिंग में कुछ नहीं करना। Loss on sale add, depreciation add, seventeen fourteen, so add loss on sale of machine fourteen thousand यहाँ पे add, add depreciation on machine seventeen thousand, तो फोर्टीन थाउजेंड एंड सेवनटीन थाउजेंड ये मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, ऐड। चलो अब आगे करते हैं, एडजस्टमेंट सारी होगी, यहाँ से स्टार्ट करते चले जाएंगे। Accounts रिसीवेबल यानी ट्रेड रिसीवेबल डेटर्स पहले थे सिक्सटीन अब है ट्वेंटी, तो डेटर्स बढ़ गए, तो operating profit before working capital changes में less, increase in trade receivable मैंने बताया था एसेट्स का इनवर्स रिलेशन होता है, तो मेरा फोर थाउजेंड यहाँ पे माइनस हो जाएगा। चलो ये भी हो गया। स्टॉक पहले था फिफ्टीन अब है ट्वेल्व, स्टॉक कम हो गया तो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, add Decrease in stock three thousand, वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। कैश एट बैंक का कोई रिलेशन नहीं है, वो तो हमारा कैश जब एंड में होता है, opening cash and cash equivalents, closing cash and cash equivalents, वहाँ पे आता है, तो यहाँ कुछ नहीं करेंगे इसका। चलो accounts payable, trade payable, trade payable fourth पहले थे इलेवन, अब वो नाइन कम हो गए, तो less decrease in trade payable, मैंने बताया था ट्रेड पेबल का इन्वर्स रिलेशन होता है, तो ये यहाँ से माइनस हो जाएंगे मेरे टू थाउजेंड, टू थाउजेंड यहाँ से माइनस। देन एक्सपेंसेस पेबल पहले थे फाइव, अब एक्सपेंसेस पेबल ऐड हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, लाइबिलिटी बढ़ रही है, करंट लाइबिलिटी, तो add increase in expense payable one thousand यहाँ पे ऐड हो गया। चलो ये भी हो गया। Investment short term, short term investment अगर लिखा हो so these are considered as cash and cash equivalents, इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। उसके बाद हमारा आता है propose dividend, propose dividend of previous year ही हम लेते हैं टेन थाउजेंड, तो ये हमारे यहाँ पे हो जाएगा add, add propose dividend of previous year which is ten thousand, ये यहाँ पे हो जाएगा ऐड। चलो ये भी हो गया। और हमें यहाँ मैंने देखा ही नहीं, प्रॉफिट हमें दिया हुआ था नाइन्टी थाउजेंड, सो प्रॉफिट हमारे यहाँ पे आ जाएगा। दैट्स इट, क्वेश्चन खत्म, बस और कुछ बचा ही नहीं है इसमें। हाँ चलो करते हैं जल्दी से solve. Ninety thousand plus ten, तो this is one lakh three thousand, one lakh three thousand, one lakh three thousand. Sorry guys, मुझे बीच में एक अर्जेंट कॉल आ गई थी। हम्म, तो मैं कहाँ था? प्रपोज डिविडेंड, हाँ अब मुझे टो-, मैं टोटल कर रहा था, सॉरी। हाँ, so one lakh three thousand plus twelve thousand minus five thousand plus two thousand plus fourteen thousand plus seventeen thousand, so this is one lakh forty three thousand, one lakh forty three thousand ये आ गया मेरा। इसके बाद नेक्स्ट, अ, अ, वन लाख फोर्टी थ्री आ गया। इसके बाद नेक्स्ट, एक second guys, so one lakh forty three thousand minus four thousand plus three thousand minus two thousand plus one thousand, so it is one lakh forty one thousand. तो one lakh forty one thousand minus five thousand, so it is one lakh thirty six thousand. तो मेरा जो आंसर आ रहा है it is one lakh thirty six thousand. So cash flow positive आ रहा है, so cash flow from Operating activity it is one lakh thirty six thousand. ठीक है गाइस, एक चीज़ हो सकता है कुछ बच्चों को लगे कि sir preliminary expenses return off उनकी बुक्स में या कहीं पे तो इसका इफेक्ट यहाँ पे नहीं दिखाया हुआ, ये बोल के कि ये तो ऑपरेटिंग का ही पार्ट है। हो सकता है ऐसा दिखाया हो, बट तुम यहाँ पे नोट्स में लिख सकते हो, नोट्स में तुम ये चीज़ लिख देना कि we have assumed that these are previously paid expenses which are written off in this year, कि हमने पहले कभी एक्सपेंसेस पे करे थे लेकिन इस साल राइट ऑफ करे हैं प्रॉफिट एंड लॉस से, इसीलिए हमने इसको नॉन कैश एक्सपेंस मान के यहाँ पे ऐड करा है। और अगर इस लिखा होता कि इसी साल हमने प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस खर्चा किया था और इसी साल राइट ऑफ किए, इस साल करा है, इस साल राइट ऑफ किया है, तो हम यहाँ पे कोई इसका ट्रीटमेंट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ये ऑपरेटिंग का ही पार्ट है, प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस ऑपरेटिंग का ही पार्ट होते हैं, तो इसीलिए ऑपरेटिंग में हम उनको कुछ भी नहीं करेंगे अगर इसी साल पे होते हैं। या इसमें क्या हो रहा है हमारी सिचुएशन में, हम क्या अज्यूम कर रहे हैं कि हमने इस साल पे नहीं करे, ये पहले कभी पे करे हुए हैं, इस साल हमने सिर्फ इनको राइट ऑफ करा है। So that's why it is a non cash expense कि हमने प्रॉफिट एंड लॉस में से तो इसको माइनस कर दिया था लेकिन कैश कुछ नहीं दिया। ठीक है, so this is how we have to solve illustration number 30 और ये वाला हमारा क्वेश्चन सिंपल था, ज़्यादा मुश्किल नहीं था। चलो अब आता है next, that is illustration number 47। इसमें क्या करना है, क्या बनाना है, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें करना है cash flow from financing activity, सिर्फ फाइनेंसिंग एक्टिविटी हमें करनी है यहाँ पे। कोई बात नहीं, फाइनेंसिंग एक्टिविटी करनी है, कर देंगे, क्या बड़ी बात है इसमें, हम भी कर लेंगे, ठीक है ना। चलो, so this is solution illustration number 47, सिर्फ फाइनेंसिंग एक्टिविटी, तो हम सिर्फ और सिर्फ फाइनेंसिंग एक्टिविटी का फॉर्मेट बनाएंगे। So this is cash flow from financing activity. चलो अब क्वेश्चन करते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने बताया था, हम सिर्फ एडजस्टमेंट्स पे काम करेंगे और उसके बाद बाकी चीज़ों पे काम करेंगे। ये क्रक्स हमेशा याद रखना, तुम्हारे सारे क्वेश्चन सही होंगे। यहाँ से नहीं देखना, सीधा सीधा यहाँ से। Interim dividend on equity shares was paid on 15% on first January. हमने इंटरिम डिविडेंड फर्स्ट जनवरी को पे किया है। क्या इक्विटी शेयर्स के बारे में कुछ लिखा हुआ है? क्योंकि पहले इक्विटी शेयर्स से 7 लाख, अब है 9 लाख, 2 लाख के हमने इशू किए हैं। क्या हमें दिया हुआ है कब इशू करें? देखें नीचे कहीं नहीं दिया हुआ, नहीं दिया हुआ। न्यू शेयर्स, ये रहा, new shares and debentures were issued on thirty first March. देखो इन्होंने यहाँ पे बता दिया कि जो भी नए शेयर्स यानी 2 लाख जो हमने इशू किए हैं वो बिल्कुल लास्ट में आके हमने इशू किए हैं। जो 2 लाख शेयर्स हमने इशू किए हैं वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को इशू किए हैं। दैट मीन्स हमारा जो डिविडेंड मिलेगा वो ओपनिंग फिगर पे मिलेगा। क्यों? 2 लाख तो बिल्कुल लास्ट डे पे हमने इशू करे हैं तो इनको तो कुछ भी नहीं मिलेगा। सो सबसे पहले हम निकालेंगे यहाँ पे add, sorry less Interim dividend paid कितना? It is 15% of 7 lakh opening figure पे, तो 7 लाख इंटू 15%, तो 1,05,000 इंटरिम डिविडेंड मैंने पे किया है, वो मैं कर दूंगा यहां से माइनस। चलो ये हो गया। उसके बाद dividend on preference shares was paid, और आगे preference shares were redeemed at par on the last date of current year. तो प्रेफरेंस शेयर्स का डिविडेंड हमने पे किया है, क्या इसके बारे में कुछ और दिया हुआ है? नहीं। और प्रेफरेंस शेयर्स के बारे में बोला गया है कि हमने रिडीम करे हैं लास्ट डे पे। लास्ट डे मतलब पहले थे 5 लाख, अब है 3 लाख, तो 2 लाख के प्रेफरेंस शेयर्स हमने रिडीम करे हैं, ये भी लास्ट डे पे हमने रिडीम करे हैं। तो लास्ट डे पे रिडीम करना मतलब कि हमने लास्ट डे पे इनको पैसा वापस किया है, पूरा साल हमारे पास ये थे, तो ओपनिंग फिगर पे हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा। So less dividend on preference shares, how much? It is 5 lakh का हमारा कितना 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 12%, तो it is 60,000 dividend on preference shares. ये भी मैंने कर दिया यहां से माइनस। चलो ये भी हो गया। प्रेफरेंस शेयर्स वर रिडीम्ड, इसका इफेक्ट हमने डाल दिया। New shares and debentures were issued on 31 March, ठीक है, Debentures के बारे में भी बोला हुआ है, पहले 3 लाख थे अब 4 लाख हैं, तो 1 लाख के Debentures हमने लास्ट में इशू करे, तो मैंने ये भी लिख दिया यहाँ पे साथ ही कि लास्ट में इशू है। Share issue expenses amount to 15,000 were debited to SPR account. Share issue expenses जो थे वो SPR से हमने एडजस्ट करे थे। अब देखो SPR guys, SPR पहले कितना था? SPR पहले था 1 लाख, ध्यान से सुनना गाइस, SPR पहले कितना था हमारा 1 लाख, अब SPR कितना है हमारा? अब SPR है 25,000, तो SPR हमारा बड़ा है, पहले SPR था 1 लाख, अब SPR 1,25,000, तो 25,000 से SPR बड़ा है, और हमने 15,000 का share issue expense SPR से एडजस्ट कर लिया था। ध्यान से सुनना, हमने share issue 15,000 SPR से एडजस्ट कर लिया था। तो इसके लिए हम क्या करेंगे गाइस, छोटा सा हम बनाएंगे SPR account, एक छोटा सा SPR account हम बनाएंगे। It's like provision only. SPR liability होती है, तो यहाँ आ जाएगा by balance brought down, SPR का ओपनिंग बैलेंस हमारे पास है 1 lakh, to balance carry down, SPR का क्लोजिंग बैलेंस है 1,25,000। अब share issue expenses 15,000 were debited to SPR account. SPR account में हमने डेबिट कर दिया था क्या, Share issue expense which is fifteen thousand. इसका मतलब क्या है कि हमने एसपीआर में से फिफ्टीन थाउजेंड माइनस कर दिया था, हम प्रॉफिट एंड लॉस में इसको नहीं लेके गए थे। ये जो एक्सपेंस है हम इसको प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं लेके गए थे, हमने इसको एसपीआर से माइनस कर दिया था। कोई बात नहीं, तो हमने एसपीआर में डाल दिया। अब क्लोज कर लेते हैं इसको। So it is one lakh forty, one lakh forty. So that means SPR जो हमारा बड़ा है, so by bank, by bank it is forty thousand. So by bank forty thousand के एसपीआर जो है, ध्यान से सुनना गाइस, एसपीआर हमारा फोर्टी थाउजेंड का है, मतलब फोर्टी थाउजेंड के हमने नए जो शेयर्स इशू किए थे वो प्रीमियम पे इशू किए थे। शेयर्स या Debentures कुछ भी हमने प्रीमियम पे इशू किया था तो वो प्रीमियम हमें आया है। तो इसका इफेक्ट क्या होगा ध्यान से देखना, हम ऐड कर देंगे increase in SPR. SPR कितने से इंक्रीज हो रहा है हमारा फोर्टी थाउजेंड, और जो हमने share issue expense SPR से एडजस्ट किए वो यहाँ से लेस कर देंगे क्योंकि वो फाइनेंसिंग का पार्ट है। Less share issue expense adjusted कितना फिफ्टीन थाउजेंड, ये हम यहाँ से माइनस कर देंगे। ठीक है, share इशू एक्सपेंस हमने यहाँ से माइनस कर दिया। तुम चाहते तो इसको निग्लेक्ट भी कर सकते थे, बट कोई बात नहीं, हम बिल्कुल प्रैक्टिकली लेके चलेंगे कि एसपीआर जितना बड़ा हमारा एक्चुअल वो ऐड हो जाएगा और share इशू एक्सपेंस हमारे यहाँ से माइनस हो जाएगा। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि सर अगर operating activity होती तो क्या हम ये share issue expense operating activity में net profit before tax and extraordinary item में ऐड करते? I would say no. क्यों नहीं ऐड करते? क्योंकि हमने प्रॉफिट एंड लॉस से तो इसको एडजस्ट ही नहीं किया, हमने एसपीआर से एडजस्ट किया था। तो जब प्रॉफिट एंड लॉस से एडजस्ट ही नहीं किया मतलब प्रॉफिट एंड लॉस में आया नहीं, इसीलिए कुछ नहीं करेंगे। चलो ये भी हो गया। अब हम करते हैं स्टार्टिंग से। इक्विटी Share Capital पहले थी सेवन, अब है नाइन, दो से बड़ी है। So add issue of shares two lakh, liability बढ़ती है तो ऐड। प्रेफरेंस शेयर्स पहले थे फाइव, अब है थ्री, कम हुए हैं तो less. Redemption of preference shares two lakh, ये हो जाएगा यहां से माइनस। एसपीआर हो चुका है। ट्वेल्व परसेंट Debentures पहले था थ्री लाख, अब है four lakh, that means Debentures बड़े हैं, so add issue of Debentures one lakh. और कुछ नहीं मेंशन पूरे क्वेश्चन में, तो डिबेंचर पे ट्वेल्व परसेंट हम इंटरेस्ट देंगे, लिखा हुआ है डिबेंचर लास्ट में इशू हुए थे तो ओपनिंग फिगर में इंटरेस्ट देंगे। Twelve percent of three lakh is three lakh sixty, so less interest on Debentures thirty six thousand, ये यहाँ से माइनस हो जाएगा, ये भी हो गया। कैश क्रेडिट इज लाइक हमारा bank loan, bank loan, bank loan, short term bank loan इसी तरह फाइनेंसिंग का पार्ट होता है, तो ये हमारा कम बढ़ रहा है तो ऐड हो जाएगा, add increase in cash credit twenty five thousand. Interest on cash credit, interest हमेशा हम करंट ईयर का देखते हैं, जो इसका कुछ नहीं करेंगे, जो करंट ईयर में हमने इंटरेस्ट पे करा है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है गाइस, जो हमने करंट ईयर में इंटरेस्ट पे करा है वो इंटरेस्ट ऑपरेटिंग में ऐड हो जाएगा और यहाँ पे माइनस हो जाएगा। So less interest on cash credit twenty thousand यहाँ से माइनस होगा। याद रखना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें बच्चे गलती कर सकते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वो दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे, हमें इस फिगर का कुछ भी नहीं करना। इंटरेस्ट हमेशा करंट ईयर का देखते हैं, ऑपरेटिंग में ऐड और फाइनेंसिंग में माइनस, दैट्स इट। अब हम अपना आंसर निकाल लेते हैं, तो minus one lakh five thousand minus sixty thousand plus forty thousand minus fifteen thousand plus two lakh minus two lakh plus one lakh minus thirty six thousand plus twenty five thousand minus twenty thousand. मेरा आंसर आ रहा है negative seventy one thousand. So cash used in financing activity it is seventy one thousand negative. This is my answer. This is how we have to solve this question. थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था, थोड़ा लेंथी था, बट याद रखना ये क्वेश्चन तुम्हारे को सिक्स मार्क में बहुत ईजिली आ सकता है, सिक्स मार्क में भी आ सकता है और आईसीएसई वालों को एट मार्कर भी आ सकता है। मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा ट्रिकी है, याद रखना। जब भी हम पहली कोई लाइन पढ़ें, एडजस्टमेंट पढ़ें, तो हमेशा कोई और एडजस्टमेंट भी देखना कि क्या लिंक है उससे, क्योंकि यहाँ पे हमें ये तो पता चल गया कि हमें इंटरिम डिविडेंड इतना पे करना है, लेकिन क्या पूरे क्वेश्चन में कहीं लिखा हुआ है कि शेयर्स कब इशू हुए हैं। अगर शेयर्स हमने पहले इशू कर दिए होते तो इन पे डिविडेंड देते, बाद में इशू किए हैं तो इन वालों पे डिविडेंड नहीं देंगे। तो ये ध्यान रखना गाइज हमेशा। प्लस जो बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं और उनको थोड़े बहुत डाउट्स हैं इस चैप्टर में, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, मैंने CASH FLOW STATEMENT के जल्दी से Fast Track की इसकी एक वीडियो बनाई हुई है for two and two I think two two और हाफ आवर, जिसके अंदर पूरा चैप्टर मैंने कवर किया हुआ है, सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने कवर किए हुए हैं। तो तुम चाहो तो वो वीडियो भी देख सकते हो, उसका लिंक जो है वो इसके डिस्क्रिप्शन में है, मिल जाएगा तुम्हें। बहुत मेहनत करिए तुम्हारे लिए, प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करो जितना कर सकते हो मैक्सिमम। थैंक यू। चलो अब आता है गाइस लास्ट क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है और ध्यान से करने वाला क्वेश्चन है ये। दैट इज <clears throat> करना क्या क्वेश्चन में, From the following information and extract of balance sheet हमें बनाना है cash flow from operating activity and cash flow from investing activity. हमें दोनों एक्टिविटी से अपना आंसर निकालना है और काफ़ी सारी एडजस्टमेंट्स हैं। चलो गाइस लास्ट क्वेश्चन, <clears throat> इसमें हमें करना क्या है, हमें ऑपरेटिंग एक्टिविटी और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी करनी है, तो कोई बात नहीं, हम करते हैं सॉल्यूशन इलस्ट्रेशन नंबर 42। चलो सबसे पहले हमारा आएगा यहाँ पे वर्किंग नोट, जैसा कि मैं हर बार करता हूँ, क्या फॉर्मेट बनाता हूँ, तो this is net profit after tax and extraordinary items, थोड़ा स्पेस छोड़ के, देन नेट प्रॉफिट। ये काम करते हैं गाइस, ये क्वेश्चन मैं नहीं करता, ये क्वेश्चन तुम सबका होमवर्क है। <laughs> ये तुम सबका होमवर्क है। मेरा एक telegram group है जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तुम ये क्वेश्चन सॉल्व करो और ये क्वेश्चन सॉल्व करके इसका सॉल्यूशन देखो। मैं तुम्हें इसका आंसर बता देता हूँ। अगर तुम्हारा आंसर इससे मैच कर रहा है देन वेरी गुड, तुम्हारे को पूरा क्वेश्चन समझ आ गया है। अगर तुम्हारा आंसर मैच नहीं कर रहा तो मुझे बताना। अगर बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज आई कि सर हमारा आंसर नहीं मैच कर रहा, हमें प्लीज़ बता दो, then I will make a video of this particular question and मैं ग्रुप में डाल दूंगा। चलो, सो इसमें जो हमारा ऑपरेटिंग एक्टिविटी का आंसर आ रहा है that is rupees two lakh twenty nine thousand positive. So cash flow from operating activity two lakh twenty nine thousand और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का हमारा आंसर नेगेटिव सेवन थाउजेंड आ रहा है। नेगेटिव सेवन थाउजेंड मतलब cash used in investing activity. ये देखो, इसका आंसर निकालो। लेट्स सी कितने बच्चे इसका आंसर सही निकाल पाते हैं। मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा ट्रिकी है, करोगे समझ आ जाएगा। इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो घबराने वाली बात है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी सारे पॉइंट्स ऊपर कवर कर दिए हैं। क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है वो तुम्हारे को बता के हेल्प करती है। ठीक है, ट्राई करो, नहीं होता तो किसका है तुमको इंतजार, मैं हूं ना। चलो बाय गाइस, और प्लीज़ मेरी इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर करो guys, it would be very helpful on your part for me. Thank you guys and take care.